हेलो फ्रेंड्स, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आलू के पराठे की रेसिपी शेयर करने आई हूँ। इसे घर के मसाले से बहुत ही टेस्टी बनाती हूँ। कैसे बनाती हूँ उस वीडियो को देखिए। इस वीडियो को बहुत ही मस्त बनती है और बहुत अच्छा लगता है। अभी ठंडी का सीज़न में बहुत मस्त लगता है। देखिए, नॉन स्टिक कढ़ाई ली हुई हूँ और इसे गैस चूल्हे पर रख दी हूँ और इसमें तेल डाल रही हूँ सरसों का। कुकिंग ऑयल जितना आप खाना पसंद करती हैं उस हिसाब से डाल लीजिएगा। मैं यहाँ पर देखिए इतना सा डाल दी हूँ, दो से तीन चम्मच इसमें डाल दी हूँ। और जब ये गर्म अच्छे से हो जाएगी तब इसमें देखिए क्या डालूँगी। देखिए अभी फ़िलहाल मैंने क्या क्या लिया है इस बाउल में। इसमें देखिए मैंने एक प्याज ली हूँ, इसको रफली ही काट ली हूँ। सात आठ में लहसुन ली हुई हूँ, उसको देखिए इस तरह से बारीक बारीक काट ली हूँ। और जितना टेस्ट में आपको अच्छा लगता है मिर्ची उतना ले लीजिए। अब तेल गर्म हो गई है और इसमें जीरा आधा चम्मच डाल दी हूँ। इसमें आप सरसों भी डाल सकती हैं। और जो ये प्याज, लहसुन और मिर्च मैं जो काटी हुई थी ना थोड़ा बारीक बारीक, इसको भी डाल दी हूँ। बस इसका कलर क्या है ना थोड़ा पिंक हो जाए इतना ही चाहिए। मैं इसको इस तरह से बहुत थोड़ा पिंक से थोड़ा सा इस आलू का पराठे में बहुत अच्छी लगती है, थोड़ा सा डार्क होना चाहिए। और इसमें देखिए मैं कड़ी पत्ता फ्रेश ले रही हूँ और इसको धो के इसमें भी डाल दी हूँ। इसका फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है आलू के पराठे में। और इसको ना तीन मिनट कम से कम बढ़िया से चलाइएगा, मीडियम आंच में मस्त से पकनी चाहिए। देखिए और इसमें थोड़ा सा मैं अदरक का टुकड़ा छोटा छोटा काट के दे दी हूँ, इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और देखिए पिंक कलर से थोड़ी गाढ़ी मस्त से हो गई है। और यहाँ आलू को देखिए मैं बॉईल करके ली हुई हूँ, अच्छी ली हूँ। बॉईल करते समय आप आलू में ना नमक डाल के बॉईल करेंगे ना तो टेस्टी लगता है। और इसमें स्वाद अनुसार नमक डालकर इसको अच्छे से मैश कर लीजिएगा, गुट्ठे नहीं होना चाहिए। देखिए इस तरह से मैंने मैश कर लिया है और इसको इसमें डाल दूँगी। देखिए इस तरह से डालकर बढ़िया से इसको भूनना है। देखिए इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ, नॉन स्टिक कढ़ाई में चिपकती नहीं है, बहुत अच्छे से भुन जाता है। देखिए इसको अलट पलट करके चलाऊंगी, बहुत अच्छा से इसका फ्लेवर सब ना आलू में आ जाएगा। और नमक तो मैं आलू मैश करते समय बढ़िया से मिला दी हूँ। और इसमें क्या-क्या डालती हूँ उसे देखिएगा, बहुत ही लजीज बनेगी। और ये आलू कितना भूनना चाहिए, बढ़िया से भुनेगी ना और परफेक्ट मसाले के साथ जाएगी तो आलू का पराठा ना बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए इसको क्या है ना फुल आंच तो मीडियम आंच में इस तरह से मैं भून ली हूँ। और इसमें हल्दी थोड़ा डाल दी। देखिए अपने वो आलू की जितना मात्रा है उसके हिसाब से इसमें हल्दी डाल दीजिएगा, हल्दी का पाउडर। और डालने के बाद इसका आंच को ना आप फूल पे तो मीडियम पे रख के बढ़िया से भूनिए, जैसे मैं भून रही हूँ।
अब इसमें मिर्च पाउडर स्वाद अनुसार ले लीजिएगा, जितना तीखा आपको खाना पसंद है उसी हिसाब से लीजिएगा। मैं मिर्ची भी ली थी और पाउडर भी डाल, देखिए डाल दी। थोड़ा सा मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि पराठे वगैरह में ना अच्छा लगता है। और इस तरह से देखिए मिर्च पाउडर भी बढ़िया से डालकर इसको इस तरह से भून रही हूँ। फुल आंच तो मीडियम आंच इस तरह से करके इसको भून रही हूँ। मसाला जितना अच्छा इसका भुनेगा आलू का, उतना ही पराठा टेस्टी लगेगा। इसको बस अलट पलट करके चलाते रहिएगा, जलने नहीं दीजिएगा, बस ये चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसमें ना क्या थोड़ा मेथी का पत्ता तो धनिया का पत्ता इस तरह से लास्ट में थोड़ा डालिएगा तो बहुत अच्छा इसका फ्लेवर लगता है, इसमें बहुत ही मस्त लगता है। देखिए इसको डालकर बढ़िया से मैं भून रही हूँ, इस तरह से बड़ी मस्त लगेगी। धनिया पत्ती ये सब डल डलती है ना तो इसमें इसकी जान बढ़ जाती है। इस तरह से देखिए इस तरह से इसको भून रही हूँ, कितनी मस्त से मस्त से भून गई है। अब इसमें लास्ट में आप सब्जी मसाला या गरम मसाला जो हो आधा से एक चम्मच इसमें डाल दीजिएगा। इससे इसका फ्लेवर और भी निखर के आएगा और भी ज़्यादा ये आलू का पराठा जो है ना बहुत टेस्टी लगेगा। देखिए इसको इस तरह से मैं अलट पलट के देखिए कितना अच्छे से भून ली। इसी तरह से भूनना है इसको। देखिए जैसे मैं भूनी हुई हूँ, बहुत मस्त से भुना गई है। और नॉन स्टिक कढ़ाई में क्या ना चिपकती नहीं है और नया आलू है ना बहुत टेस्टी लगेगा इसका। इस तरह से देखिए कितना मस्त हो गई है। अब इसको ठंडा होने के लिए पाँच से दस पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए। अब देखिए यहाँ मैं तवा रखी हूँ गैस चूल्हा पे, ये आयरन का तवा है, इसमें बहुत अच्छा बनता है पराठा और खाना भी चाहिए। और इसमें देखिए मैं दस केजी जो है ना गेहूं के आटे में दो किलो मकई का आटा मिलवा देती हूँ और उसी की ही रोटी खाती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर आटा गूँथ लिया है इन छोटे वाले गिलास से, आधा गिलास है जो आधा केजी टाइप का होगा ये आटा, और इसका बढ़िया से गूँथ ली हूँ। और जितना लोई, जितना बड़े साइज़ का आपको पराठा बनाना है उस हिसाब से लोई ले लीजिए। और मेरा ये डो बहुत मस्त नरम है, मैं नरम आटा ही गूँथती मुझे अच्छा लगता है। इसके बीच में देखिए आलू का जो मसाला भी बनाई थी ना उसको ठंडा करके इसमें देखिए इस तरह से भर ली हूँ। और इसको देखिए इस तरह से भर कर मैं इसको इस तरह से कर रही हूँ। अब इसको हल्का सा गोल कर दूँगी और ये ये चोटी टाइप बनाना है इसको इस तरह से दबा दूँगी और इसको इस तरह से अच्छे से दबा दूँगी तो ऊपर नीचे नहीं रहेगा तो रोटी बहुत अच्छे से बेलन से बेला जाएगी। अब थोड़ा सा देखिए इसमें मैं आटा का पाउडर डाल के इसमें अच्छा से इसको देखिए इस तरह से रोटी बेल रही हूँ।
आप जितना अच्छा रोटी गोल जिसको जैसा आता है वैसे कीजिए। मैं देखिए इसको गोल थोड़ा बना ली हूँ, हल्का सा रोटी को मोटा रखी हूँ ताकि आलू का मसाला इसमें बहुत अच्छे से भरा है वो पता चलना चाहिए। जब तवा गर्म हो जाए तब इसमें रोटी इस तरह से डाल दीजिए। अब फिर इसको एक बार पलट दीजिए इस तरह से। और इसका दूसरा वाला जो साइड है ना, इस किनारे किनारे बहुत अच्छा से ये सेकाना चाहिए। जितना अच्छा सेकाएगी ना उतना अच्छा लगेगा। अब इसमें आप तेल, बटर, घी किसी चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। मैं यहाँ देखे यहाँ रिफाइंड डाल दी हूँ, फिजिकली रिफाइंड ही खाती हूँ, वो डाल दी मैं इसमें। और इसको देखे कम आंच में बढ़िया से दबा के इस तरह से सेकिए। देखिए इस तरह से बहुत अच्छे से सेक दीजिएगा इसको। बहुत इसको क्या ना गरम गरम खाइएगा ना तो बहुत अच्छा लगता है। देखिए कितना अच्छा से सेका गई मेरी। अब इसको मैं प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ कितनी अच्छी बनी है। इस तरह से देखिए मैं प्लेट में निकाल ली, बहुत मस्त लगता है। और इसको क्या है ना चटनी के साथ खाइए। देखिए ये दो पराठा मैं यहाँ रखी हुई हूँ और यहाँ टमाटो केचप ली हुई हूँ छोटे से बॉल में। और यहाँ देखिए दही ली हूँ, दही या रायता जिसके साथ आपको अच्छा लगता है उसके साथ इसको खाइए। और ये धनिया और थोड़ी सी पुदीना और लहसुन मिर्च और टमाटर डालकर इसकी मस्त से चटनी बनाई हुई हूँ, इसके साथ ही आज दूंगी। और ये सुबह का नाश्ता में यही मैं बनाई थी। देखिए इस तरह से बहुत अच्छी लगती है। अभी ठंडी के टाइम में बहुत अच्छा लगता है इस तरह से खाना, बहुत अच्छा से बन गया है। अगर आपको मेरे आलू के पराठे की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और मेरी वीडियो को थोड़ा देर के लिए वॉच ज़रूर कर लिया कीजिए और इसी तरह से मेरी वीडियो को थोड़ा सा ज़रूर देख लिया कीजिए। वीडियो को देखने के लिए आप सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.